प्रसद हिंदू मंदिरों की वास्तुकला इतिहास और महत्वक को जानने से पहले एक बार बोलिये बंबं भोले ओम नमः शिवानी और आप देख रहे हैं डिवोश्टल संगी दोस्तों केदारनाथ भारतिय राजे उत्राखंड में स्थित एक प्रमुख मंदिर है यह बदरीनाथ के बाद छोटे चारधाम यात्रा का दूसरा महत्वपून स्थान है और इसे विशेश धार में एक महत्वद दिया जाता है केदारनाथ मंदिर भगवान शिव को समर्पि और यहां हिमालाई परवत श्रिंग में स्थित है यह मंदिर अपनी विशेश वास्तुकला एतिहासिक महत्वप और धार्मिक महत्वप के लिए प्रसद है आए केदारनाथ के वास्तुकला के बारे में जानते हैं केदारनाथ मंदिर की वास्तुकला में हिमाली वास्तुकला के विशेश तत्व मौजूद होते हैं यह मंदिर पहारी शैली में बनाया जाता है और इसका निर्माण गहरे ग्रेनाइट पत्थर के टुक्रों से होता ह मंदिर का शिखर उचा होता है और इसे सफेद रंग में रंगा गया है इसकी संगरचना में विभिन पवित्र स्थलो के आदश दिखाई देते हैं और इसे महाकाली और उशापाती देवी की मूर्तियों से सजाया गया है मंदिर के अंदर एक गर्वरिय स्थापित है जहां भगवान केदारनाथ की मूर्ति स्थापित है आए केदारनाथ के इतिहास की चर्चा की जाए केदारनाथ मंदिर का इतिहास बहुत प्राचीन है और इसे महाभारत काल से जोड़ा जाता है इस के अनुसार महाभारत में पांडव योद्धा अपने पालकों के साथ यहां पहुचे थे और यहां शिवजी से मिलने के लिए प्रात्रा की थी शिवजी ने उनकी प्रात्रा सुईकार की और उन्हें आशिरवात दिया उस वक्त से यहां परम परागत रूप से मंदिर स्थापित हो गया और यहां भगवान शिवजी को केदारनात के रूप में पूजा जाता है केदारनात के महत्व को समझते हैं केदारनात मंदिर हिंदु धर्म के अत्यंत महत्वपून स्थानों में से एक है इसे चारधा म्यात्रा का एक महत्वपून हिस्सा माना जाता है और लाखो श्रधालू यहां शिवजी की दिव्यता का आनंद लेने आते हैं केदारनाथ मंदिर के पास गंगा नदी का संगम होता है और यहां श्रधालू गंगा जल को अपने घर ले जाने के लिए उसे धार्मिक महत्वप देते हैं यहां स्थित भोले नाथ शिवलिंग को देखकर लोग अपने पापो के शैकी कामना करते हैं और मानेता है कि केदारनाथ की यात्रा से पापो का नाश होता है इस प्रकार के दारनाथ मंदिर हिंदू धर्म की महत्वपून धार्मिक और सांस्कृतिक स्थलों में से एक है इसकी वास्तुकला अतिहासिक महत्व और धार्मिक महत्व ने इसे भारती और विदेशी यात्रियों के लिए आकर्शक बना दिया है इसे दर्शन करने के लिए जनता वर्ष भर में यहां आती है और अपने आपको धार्मिक और मानसिक शांती की अनुभूती करती है किदारनाथ मंदर तक पहुँचने के लिए सभी मार्गों का सुझाप निमले खित है किदारनाथ यात्रा मार्ग एक रामपूरम गाउ मार्ग धहरादून से हरिद्वार जाए हरिद्वार से रामपूरम गाउं जाने के लिए यात्रा करें रामपूरम गाउं से गौरिकुंट जाने के लिए बस या टैक्सी सेवा का उप्योग करें फत्ता से लिट्टी जाने के लिए जीप या टैक्सी सेवा का उप्योग करें। लिट्टी से केदार наथ तक 22 किलो मेटर लंबी ट्рекकिंग करें। केदार ना थे आत्रा मार्ग 3 सोन प्रयाग मार्ग रिशिकेश या हर दौर से सोन प्रयाग जाएं। सोन प्रयाग से गौरी कुंड जाने के लिए जीप या टैक्सी सेवा का उप्योग करें। गौरी कुंड से केदार नाथ तक 14 किलोमेटर लंबी ट्रेकिंग करें। केदार नाथ यात्रा मार्ग 4 त्रीपथी मार्ग रिशिकेश या हर द्वार से सोन प्रयाग जाएं। सोन प्रयाग से त्रीपथी जाने के लिए बस या टैक्सी सेवा का उप्योग करें। त्रीपथी से लिट्टी जाने के लिए टैक्सी सेवा का उप्योग करें। लिट्टी से केदारनाथ तक 22 किलोमेटर लंबी ट्रेकिंग करें। ये सभी मार्ग आपको केदारनाथ मंदिर तक पहुँचाने के लिए उपयोगी हो सकते हैं। यात्रा करते समय सुरक्षा का खास ध्यान रखें। और यात्रा के पहले सानी अधिकारियों या यात्रा संचालकों से जानकारी प्राप्त करें। केदारनाथ मंदिर शेत्र में रहने और खाने की ववस्था निमलेखित धंग से होती हैं। आएए वहाँ रुखने और खाने के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बताती हूँ धर्मशालाओं के बारे में। केदारनाथ मंदिशेत्र में विभिन धर्मशालाएं हैं जहां आप ठहर सकते हैं। ये धर्मशालाएं सादगी पूर्ण्ट होती हैं। और आपको आरामदायक और साफ सुतरे कमरे प्रदान करती हैं। आपको धर्मशालाओं में शौचाले और स्नान घर की सुविधा भी मिलती है। प्रावेट होटेल और लॉंज केदारनाथ के पास कुछ प्रावेट होटेल और लॉंज भी हैं जो आपको आरामदायक रहने की सुविधा प्रदान करते हैं। इन होटलों में आपको आधुनिक्स विधाए और अपने आपको आपूर्ती करने के लिए रेस्टरांट भी मिलेगा। भोजन किदारनाथ मंदिर शेत्र में कई भोजनाले और धर्मशालाये हैं जहां आप पूर्ण तह शाकाहारी भोजन प्राप्त कर सकते हैं। यहां आपको सात्विक और शुद्ध भोजन मिलेगा जिसमें संतुलित आहार शामिल होता है। प्राणियों की सुरक्षा किदारनाथ मंदिर शेत्र में अनुमती नहीं है किसी प्रकार के zarnवरों को ले जाना। यहां प्राणियों की सुरक्षा और संग्रक्षन को ध्यान में रखते हुए इसका पालन करें। किदारनाथ मंदिर शेत्र में आपको स्वक्षता, नियमित जल आपूर्ती और सामगरी के विशेश ध्यान देने की सलहा दी जाती है। यात्रा करने से पहले स्थानी या धिकारियों द्वारा जारी निर्देशों का पालन करें और सुरक्षा के लिए उपाय अपनाए। किदारनाथ जाने से पहले कुछ चिकित सस्थीतियों से लोगों को बचना चाहिए। निमलिखित मेडिकल स्थीतियां हैं जिनमें केदारनाथ यात्रा करने से बचना चाहिए। रिदय रोग के मरीज। यदि आपको रिदय रोग हैं अनियमे धरकन या दिल से संबंधित अन्य समस्याय हैं तो केदारनाथ के यात्रा से बचना चाहिए। इसका कारण यात्रा के दोरान ज्यादा उचाई परिवर्तन, शारिरिक तनाव और उच शारिरिक कारे का असर हो सकता है जो रिदय के लिए जोखिम बन सकता है उच रक्त चाप के मरीज यदि आपको हाइपरटेंशन है तो केदारनाथ यात्रा से पहले अपने चिकित सक से परामर्श करें यात्रा के दोरान उचाई और शारिरिक प्रयास के कारण रक्त चाप बढ़ सकता है और इससे संबंधित समस्याय हो सकती है शाव सनली और फेफडो की विमारी यदि आपको अस्थमा, ब्रोकाइटेस या फेफडो से संबंधित रोग है तो केदारनाथ जाने से पहले अपने चिकित सक की सलाह ले और उचाई पर यात्रा करने से श्राव सनली समस्याय बढ़ सकती है और दिक्कते हो सकती है शारिरिक कमजोरी और अस्थाई स्थीरता या चोट के कारण दिक्कते हैं तो केदारनाथ यात्रा से बचना चाहिए केदारनाथ यात्रा शारिरिक प्रयास की मांग करती है और इससे आपके स्वास्थ पर असमाने प्रभाव हो सकता है यदि आप इन चिकित सा स्थीतियों में से किसी में संकेत देखते हैं तो केदारनाथ मंदे शेत्र की यात्रा से पहले अपने चिकित सक से परामर्श करें और वे आपको यात्रा की बारे में सलहा देंगे आपके स्वास्थ और सुरक्षा को प्राथ मिक्ता दे और अपने चिकट सक के द्वारा दिये गए सलाह का पालन करे किदारनाथ जाने से पहले निमलेखित साफधानियों का पालन करना चाहिए यात्रा पूर्व तैयारी अपने चिकित सक से मिले और यात्रा की सला ले, वे आपको यात्रा के लिए फिटनेस और आपकी स्वास्थ सिती कमुल्यांकन करेंगे आवश्यक दवाओं की जाच करें और यात्रा के दौरान उन्हें साथ ले उचाई पर अनुकूलता, किदारनाथ शेत्र में उचाई होती है, इसलिए ध्यान दे कि आपके पास पर्याप्त वक्त रहे और आप धीर धीर उपर जाएं, उचाई से संबंधित लक्षणों को ध्यान में रखें और जरुरत पढ़ने पर तुरंत विश्राम करें भोजन और पानी, किदारनाथ शेत्रा के लिए पर्याप्त मात्रा में खाद्य सामगरी और पानी ले जाए, स्थानिय भोजना लेओ और धर्मशालाओं का उप्योग करें और सुरक्षता और सुरक्षा को ध्यान में रखे, यात्रा सुरक्षा, यात्रा करते समय सुरक्षा क ध्यान रखे, गाईट की सहायता ले और सुरक्षा से जुड़े निर्देशों का पालन करे। जरुरत पढ़ने पर चरम संगठन के साथ संपर्क करे। मौसम की जानकारी यात्रा के लिए मौसम की जानकारी प्राप्त करे और उसे अपनी यात्रा की योजना में शामिल करे। यात्रा के लिए अलग-अलग मौसम के लिए उचित वश्त्र और सुरक्षा सामगरी ले जाए। विश्राम और आत्म देख भाल। यात्रा के दौरान अपने शरीर को आराम दे और नियमत विश्राम ले यात्रा के दौरान शरीर के जुखाम, मुखार, गले में खराश, आदी के लक्षनों का ध्यान रखे और जरूरत पढ़ने पर मेडिकल टीम की सहायता ले यात्रा के दौरान ये सावधानिया बरतने से आपकी सुरक्षा और स्वास्त की देख भाल होगी। इसलिए इनका पालन करें और एक सुरक्षित और आनंद मैं केदारनाथ यात्रा का आनंद ले। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये हमारी स्टोरी जरूर पसंद आई होगी। और अगर पसंद आई तो हमें कॉमेंट कर अवश्य बताएं। अब अपने दोस्त और होस्त शिवानी को दीजिए इजाज़त नमस्कार।